घर का डॉग फूट कैसे बनाएं मैंने इसमें आदे चम्मस चावल का पॉडर वो मिला यह आप देख सकते हैं और फिर मैं इसमें मिलाओंगा एक चम्मस सरेलेक बहुत हेल्दी है चावल भी और सरेलेक भी इसमें आपकी सरेलेक जो है कम खर्चा वाएगा यह बन चुका है देख सकते हैं यह बिल्कुल सही तो वासा देख लेंगे जैसे सुजी बनते है ना विल्कुल इसी तरीके से ही बन गया हूँ और इसका खुजबू भी बहुत अच्छा है और पपी जो है बहुत बढ़िया करके खाते हैं इसे बहुत पसंद करते हैं तो आप घर्चे ही अपना डॉक फूट बना सकते हैं बहुत कम पैसा खर्च रहेंगे आपके मैं अपने जर्मन सेफट पपी को देता हूँ 55-60 दिन का हो चुका है और आज मैं उसको पपी डीपी वैसे लगाया कि अब बटार जा अब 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 देख सकते आब अब मैं इसमें आड़ करूंगा अब अब मैं इसमें आड़ करूंगा अब तो आप यह सरलाइब ज्यादा नहीं एक चम्मस यह इतना इतना बहुत है इसमें आपका सहरलक की पचत भी होएंगे मतलब कम खर्च होएगा जादे दिन चलाएगा अब यह इसमें अच्छी तरह से इसमें आप यह हलके में जो है भारी खाना हो गया एक चावल और दूसरा सहरलेक तो ठीके जोस्तों आप लोग अच्छे रहिए अपने पप्ती को भी सौस्त रखिए और ऐसे हेल्दी खाना की टिप्स जानने के लिए में चैनल को सब्सक्राइब करना मत बुलिये और लाइक तो करी लेना होके दोस्तों बाए बाए